Earnwithstocks में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज का डेट है 19 जुलाई 2021 और आज के इस एजुकेशनल वीडियो में हम GTPL Hathway के आज जो हमें 8% का जो फॉल देखने को मिला उसको डिस्कस करेंगे और देखेंगे कि GTPL Hathway के स्टॉक को क्या हम as a investors long term के लिए अपने पोर्टफोलियो में होल्ड कर सकते हैं या नहीं कर सकते। तो सबसे पहले हम चलेंगे मैक्स टाइम फ्रेम पे। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे 2.99% का अप हमें देखने को मिल रहा है। फाइव इयर्स के अगर हम यहाँ पे रिटर्न्स को देखेंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हैं फाइव इयर्स का रिटर्न भी 2.99 हमें देखने को मिल रहा है। लास्ट वन ईयर का अगर आप रिटर्न देखेंगे तो 129.40% का जो है वो रिटर्न हमें देखने को मिल रहा है। सिक्स मंथ का रिटर्न आप देखेंगे तो 33.54 हमें यहाँ पर देखने को मिल रहा है। तो कहीं ना कहीं यहाँ पे सिक्स मंथ, वन ईयर और फाइव इयर्स में अगर हम देखेंगे तो ये ग्रीन जोन में हमें ट्रेड करता हुआ नजर आ रहा है और लॉन्ग टर्म में इसने रिटर्न ही जनरेट करके दिया है, चाहे वो कम हो या ज़्यादा हो। तो अब हम चलते हैं इसके फाइनेंशियल परफॉर्मेंस पे और देखेंगे कि फाइनेंशियल परफॉर्मेंस कैसा है। तो हम रिसेंट क्वार्टरली रिजल्ट को यहाँ पर देखेंगे जो ऑलरेडी यहाँ पे डेटा अवेलेबल है। फाइनेंशियल परफॉर्मेंस की अगर हम बात करेंगे तो कंपनी के रेवेन्यू में 18% का यहाँ पे हमें ग्रोथ देखने को मिल रहा है। नेट इनकम में भी 500% का हमें यहाँ पे ग्रोथ देखने को मिल रहा है। यही ग्रोथ जो कंटिन्यू है वो दिसंबर 2020 में भी था। सितंबर में हमने यहाँ पे हल्का सा फॉल दिखा, बट यहाँ पे नेट इनकम में कंपनी प्रॉफिटेबल थी और यही क्वार्टरली जो रिजल्ट आ रहे थे क्वार्टर बाय क्वार्टर, उनका ही इम्पैक्ट हमें एनुअल फाइनेंशियल परफॉर्मेंस पे देखने को मिला और आज की डेट में ये जो ग्राफ है ये अपसाइड हमें देखने को मिल रहा है। अब चलते हैं मेन पर्पस जो जिसके लिए आपने इस वीडियो को बैनर को देखते ही क्लिक किया कि जो 8% का जो फॉल है वो किस वजह से आया है। तो आज इनका जो था यहाँ पे आप देख सकते हैं stand alone and consolidated unaudited financial result था जो फर्स्ट क्वार्टर एंडेड जून 30 2021 का जो रिजल्ट है ये इन्होंने आ, जो एक्सचेंज है नेशनल स्टॉक एक्सचेंज यहाँ पे सबमिट किया, उसका एक कॉपी पब्लिक एंड इन्वेस्टर्स के लिए अवेलेबल है। आप यहाँ पर देख सकते हैं इन्होंने ये जो कॉपी सबमिट की हुई है इस कॉपी में इन्होंने जो अनऑडिटेड है उसमें जो फाइनेंशियल रिजल्ट है क्वार्टर एंडेड के वो यहाँ पे दिए हुए हैं। ये एस एट ईयर एंडेड है थर्टी फर्स्ट मार्च 2021, जहाँ पे जो टोटल रेवेन्यू है वो 851 करोड़ का हमें सॉरी मिलियन का है यहाँ पर, और नेट प्रॉफिट है जो लॉस निकालने के बाद तो 139 पॉइंट यानी 140 आप यहाँ पर अज्यूम करके सकते हैं मिलियन का इनका नेट प्रॉफिट यहाँ पे देखने को मिल रहा है। तो कहीं ना कहीं जो कंपनी को अच्छा खासा यहाँ पे हमें प्रॉफिट देखने को मिल रहा है, और यही प्रॉफिट अगर हम देखेंगे तो थर्टी फर्स्ट मार्च को भी कंपनी प्रॉफिट में थी, 2.87% का यहाँ पे क्वार्टर एंडेड में हमने यहाँ पे प्रॉफिट देखा। अब अगर हम इस, अ, जो यहाँ पर जो पीडीएफ है जो इन्होंने सबमिट किया हुआ है अनऑडिटेड फाइनेंशियल रिपोर्ट का, तो इसको अगर हम स्क्रॉल डाउन करते हैं तो आप यहाँ पर देख सकते हैं स्टेप बाय स्टेप इसको पूरा आप चाहे तो डिटेल्स में डेटा गूगल पे अवेलेबल है, आप वहाँ से भी इसको एक्सेस करके पढ़ सकते हैं। तो इनकम के अगर आप हेड देखेंगे तो यहाँ पे थर्टी फर्स्ट जून, अ, जो 2020 के जो रिजल्ट है, अ, रिजल्ट आए हैं उसमें जो रेवेन्यू है operate, revenue from operations 6017 million का जो है इनका यहाँ पे आपको मिलियंस में ये नंबर दिए हुए हैं, आप देख सकते हैं। और अगर हम एक्सपेंसेस देखें तो जिस तरीके से रेवेन्यू में, अ, इंक्रीज हुआ है तो एक्सपेंसेस भी अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जून थर्टी, थर्टी फर्स्ट मार्च 21 और जून 21 क्वार्टर बाय क्वार्टर इनके जो एक्सपेंसेस है वो भी इंक्रीज होते हुए हमें दिखाई दे, दे रहे हैं। अब अगर हम बात करेंगे यहाँ पे प्रॉफिट की तो 749.95 मिलियन का जो है इनको हमें यहाँ पे प्रॉफिट देखने को मिल रहा है। तो ये था, जब भी कंपनी के जो क्वार्टरली रिजल्ट होते हैं वो अच्छे आते हैं तो 80% केसेस में देखा गया है कि वहाँ पर जो स्टॉक का जो प्राइस है वो करेक्ट होता है और इसी करेक्शन के चलते जो है वो प्राइस डाउन साइड ट्रेड करता हुआ आता है। लेकिन एज ए इन्वेस्टर्स आपको स्टॉक मार्केट्स में अप एंड डाउन देखने को मिलेंगे, इसमें कोई दो राय नहीं है। लेकिन अगर आप लॉन्ग टर्म के रिटर्न्स को अगर आप चाहिए आपको 200%, 300%, तो डेफिनेटली आपको लॉन्ग टर्म के लिए इस स्टॉक को खेलना पड़ेगा और आगे आने वाले दिनों में ये स्टॉक अच्छा खासा रिटर्न दे सकता है। मैं आपको रिकमेंडेड नहीं कर रहा हूँ कि ये स्टॉक आपने बाय करना चाहिए। अगर आपको लगता है कि हाँ ये स्टॉक आने वाले दिनों में अच्छे रिटर्न्स दे सकता है तो आप इन्वेस्टेड रहिए, या फिर मार्केट में जिस तरीके से सेलिंग प्रेशर या फॉल देखने को मिलता है उसको देखते हुए आप एग्जिट भी कर जा सकते हैं। Thanks for the watching this video.
Content आपको पसंद है तो चैनल को सब्सक्राइब करें और multibagger stock, positional trade, swing trade, intraday breakout trade ऐसे हाई प्रॉफिटेबिलिटी ट्रेड सेटअप के लिए हमें ज्वाइन करें।